Today we are going to discussing about lesson three use of is am are. इससे पहले वाले वीडियो में लेसन टू में हमने सीखा सेंटेंसेस का कैसे हम यूज़ करते हैं। तो यूज़ में जब हम IS am are का यूज़ कर रहे थे तो वो हम प्रॉपर वे में कैसे करना इस वीडियो में सीखेंगे और उसके ज़रिए से लॉट्स ऑफ सेंटेंसेस भी सीखेंगे। देखो दिया हुआ है use of is am are in Hindi, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ सिंपल प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस में होता है। तो जैसे कि यहाँ पे दिया है वह एक अध्यापक है, so he is a teacher. वे अच्छे मित्र हैं, दे आर गुड फ्रेंड्स। मैं आज बीमार हूँ, I am ill today. Aman मेरा मित्र है, अमन IS my friend. तुम एक बुरे लड़के हो, you are a bad boy. हम खुश हैं, वी आर हैप्पी। सो यहाँ पे जो भी एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, एग्जाम्पल में आप देख रहे हैं कि आई के साथ एम का यूज़ हुआ है, दे के साथ आर का यूज़ हुआ है, यू के साथ आर का भी यूज़ हुआ है, वी के साथ आर का यूज़ हुआ है, ही के साथ इज़ का यूज़ हुआ है। तो यहाँ पे जो हम प्रैक्टिस करने वाले हैं वो वर्ब का यूज़ हुआ है सेंटेंस के साथ में। तो आपको याद रखना है कि जो वर्ब यूज़ होते हैं वो हम कैसे उसका यूज़ करते हैं। तो ये सेंटेंसेस में याद रखना है आपको। वर्ब्स वर्कशीट है यहाँ पर, complete the sentences with correct verb. अभी यहाँ पे एक सेंटेंसेस है जिसमें फिलिंग द ब्लैंक्स जैसे डैश दिया हुआ है, आपको ये फिल करना है। तो अभी हम वी के साथ यूज़ करेंगे, we are happy to meet you. My friends is my family too. She के साथ इज़ का यूज़ होता है, she is very clever. It के साथ भी इज़ का यूज़ होता है, it is a pencil box. Vijay and I, I के साथ एम का यूज़ होता है, I am soulmates. सो ये जब आप क्लियरली uh, इसको सेंटेंस को कंप्लीट करोगे, मैं कहूँगा कि आप आपके बुक में ये सेंटेंसेस लिखें और उसके साथ यूज़ करें। और ये जो वी, शी, इट, नेम, हाँ, दे, ये आई, यू, ये सारे जो सेंटेंसेस हैं हम इसको आगे प्रैक्टिस करने वाले हैं। I am not American मतलब मैं अमेरिकन नहीं हूँ। I am not Indian, मैं भारतीय नहीं हूँ, ठीक है। I am Indian, मैं भारतीय हूँ। I am not Indian, सिर्फ हम जो वर्ब के साथ नॉट का यूज़ करते हैं तो वो नेगेटिव सेंटेंसेस बन जाते हैं, ठीक है, कि हाँ, मैं वो नहीं हूँ, not means नहीं का यूज़ होता है, ठीक है। ये सेंटेंसेस से समझेंगे। I am not a student, मैं स्टूडेंट नहीं हूँ। मैं भारतीय नहीं हूँ, I am not Indian. We are not teachers, यहाँ पे भी डैश दिया हुआ है, लेकिन ये मैंने ऑप्शंस सेलेक्ट किए हुए हैं ऑलरेडी पहले से ही कि आपको इजीली वो समझ में आए। हम शादी शुदा नहीं हैं, वी आर नॉट मैरिड. मैं शादी शुदा नहीं हूँ, I am not married. So I देखो यहाँ पे एक ही सेंटेंस को हम बोल रहे हैं पर वी के साथ हम आर का यूज़ कर रहे हैं। वी मतलब हम, आई मतलब मैं, मैं के साथ मैं एम का यूज़ कर रहा हूँ, ओके, और वी के साथ मैं आर का यूज़ कर रहा हूँ। तो आपको ये अंडरस्टैंड करना है कि मैं कहाँ पे कौन से वर्ब का यूज़ कर रहा हूँ। शी इज़ नॉट मधु, हाँ वो मधु नहीं है, वो मधु नहीं है। You are not my friend, आप मेरे फ्रेंड, मेरे दोस्त नहीं हो। आप अमेरिका से नहीं हैं, you are not from America. He is not British, it's not Indian. It's मतलब ये, या इट्स नॉट इंडियन। आप चीन से नहीं हैं, you are not from China. मेरा नाम सचिन नहीं है, my name is not Sachin. मैं इंडिया से नहीं हूँ, मैं भारतीय नहीं हूँ, I am not from India, I am not Indian. Okay, so ये याद रखना है आपको। यहाँ पे टू सेंटेंसेस का यूज़ हुआ है, हमने जो प्रैक्टिस किया वन सेंटेंसेस कि हम यहाँ पे नॉट का यूज़ कर रहे हैं, ओके, और वर्ब का यूज़ कर रहे हैं। वर्ब का यूज़ नॉट के साथ में हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। He is not from China, he is not Chinese. Ravi is not from America, he is not American. She is not from England, she is not British. So यहाँ पे हमने टू सेंटेंसेस में ही, रवि, शी, इसका हमने वर्ब के साथ में नॉट का यूज़ किया है। ओके, एक स्लाइड अलग से हमने बनाया है जो सब्जेक्ट प्रोनाउन के साथ में वर्ब का यूज़ कैसे हो रहा है नॉट के लिए। Okay, so I am not. So यहाँ पे देखो आई एम शॉर्ट कैसे हो जाता है, I am not. Okay, we are not, we are not, we aren't. हाँ, इसको हम साथ में भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे he is not, he is not, isn't. So ऐसा यहाँ पे दिया हुआ है। आप इसको चाहिए तो लिख के रखें और आप इसको चाहिए तो इसको, अ, रिमाइंड करें अगेन एंड अगेन कि हम जो सब्जेक्ट प्रोनाउन है उसके साथ हम कौन से वर्ब का यूज़ करते हैं और जब हम नॉट का यूज़ कैसे करते हैं सेंटेंसेस के साथ में। सो, इसको अच्छे से याद कर लें। यू के साथ आर का यूज़ होता है, दे के साथ आर का यूज़ होता है, वी के साथ आर का यूज़ होता है, आई के साथ एम का यूज़ होता है। इसका जो यूज़ होता है ही शी इट नेम के साथ होता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो स्लाइड दी है तो जो हमने अभी प्रैक्टिस किया उसका ही स्लाइड है ये। She is not from England, she is not British. मैं इंडिया से नहीं हूँ, मैं भारतीय नहीं हूँ। I am from India, I am not Indian. He is not from French, he is not French. Okay, सो ये आप अच्छे से याद रखो। You are not American, they are not Chinese, they aren't Chinese. My name is not Madhu, I am not Sachin. यहाँ पे जो सेंटेंसेस के डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उसकी यहाँ पे हिंदी मीनिंग के साथ में दिया हुआ है। कुछ हिंदी मीनिंग जो आपको वहाँ पे नहीं मिलती यहाँ पे आप देख लो और आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करो कि आप इजीली जब किससे मिलते हो तो सब्जेक्ट प्रोनाउन के साथ में कौन सा वर्ब यूज़ होता है, नॉट का यूज़ कहाँ करते हैं और अपना इंट्रोडक्शन इंग्लिश में कैसे करते हैं। ये टू लेसन्स जो हमने पहले वाला बनाया और उसके बाद ये तीसरे लेसन्स में हमने जो सीखा है वर्ब का यूज़, तो ये अगर आप तीनों लेसन्स वन बाय वन देखते हो तो आपको ये इंट्रोडक्शन करना और ये सेंटेंसेस का यूज़ करना, ये जो सेंटेंसेस हैं आप इजीली आप किसके भी सामने आप अच्छे से बात कर सकते हो। I hope ये जो वीडियो वन बाय वन आपने देखा होगा ये क्लियर होगा। अगर आपको कुछ भी लगता है, कुछ भी डाउट होता है तो जस्ट मुझे कमेंट करें तो मैं आपको उस पर रिप्लाई दे पाऊँगा। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें।